प्रेंज में और एक वीडियो लेकर आगे हम आपके पास और ये क्लान देख सकते हो हम पडल पावर याने हमारा सियोशी गुरु भाई का क्लान है तो मैंने आया हो कुछ दिनों के लिए और अभी सो जाल रहा है जी वाई ची इवेंट तो भाई वो इवेंट हायर लेकर प्लेयर के लिए बहुत ही बैड इवेंट है क्योंकि मैं हाई लेगी में 48 48 का हुजी स्वेस में कौन लेकर कौन अटक स्ट्रेजी में अटक करेगा बैन कॉंप्लीट के लिए 48 48 हमारा भारवियान अर्चे लेना चाहिए तो इसलिए स्ट्रेजी में अटक कर रहा हूं तो देख सकते हो एक 99 परशन है तो चलिए पहले हम 99 परशन को देखते हैं वह अटक मेंने केशा किया है तो चलिए शुरू करते हैं वह अटक लिए में प्रूंनल का मैक्साओट बैक से फुल मैक्साओट नहीं है मैंने तरह में भी टाउणल नाइं एंक शरी फुल मैक्साओट प्लें नहीं हूं तो इसको मैंने स्ट्रेडरिका थीं तूंस्टर किया और 10 जियान और 19 मेरा माइनर पास में मेरा वाल ब्रेकर ता जो की बहुत अच्छा काम किया अब देख सबते हो सब अच्छे काम कर रहे हैं और मेरा वाल ब्रेकर टाउनल के पास चला गया बाई वाल ब्रेकर का यही अच्छा मुझे लगता है वो दिरे दिरे करके टाउनल के पास जाकर ही ठूटता ही और टाउनल टूर जाता ही इसलिए टूस्टर कॉम्पल्शेर ही होड़ता ही देख सकते हो यह बेस बीच में है मैरा बोलर एंड पिंगे साइड के तरफ में पना पड़ा है मेरे पास तो फॉनल में और कुछे ही नहीं मतलब जारा यह जादा कुछे बोल ले जाएंगे साइड लेकिन अर्चेर से फॉनल कर दिया मैंने और थोड़ा तो बोलर भी दो है तो बहुर अच्छा काम कर रहे है वो तो बेस में और कुछ नहीं था लेकिन मेरा क क्योंकि मरनी वाली थी मेरा कुछ तो लास्ट वाला अर्चे टावर भी डेड़ होना जा रहा है हो भी गया लेकिन यह लास्ट कैनन रूग जिसके वाज़से मेरा थ्री स्टर अटक नहीं हो पाया थोड़ा अर्चर था लेकिन तीन चार अर्चर एक कैनन को लेना के लिए क आप देखेते हैं उस अटक में मैं 51 अर्चर एउच किया था लेकिन यह वाला अटक में 51 बार्गेन उच किया हूँ क्योंकि एक अटक में मैं दोनों का 51 51 ले जाऊंगा तो मेरा वैसे ही 1002 मेरा हाउजिंग स्पेस शिर्फ बख्वास स्टेटेजी में ही चला जाएगा इस इसलिए मैंने एसलिया हूँ तो भाई यह भी आप डेख सकते हूँ बेस बहुत याचाए एक इंफोनों है एक इंफोनों काम कर रहा है तो चलिए अटक शुरू करते हैं तो ओके भाई तो मैंने यहां से शुरू किया हूँ जियान चोनने के लिए तो थोड़ा बार्वेन भी मैंने डेफलर कर दिया और इस ट्रैम मेरे पास सेज नहीं था जो की थोड़ा पूरा बात था लेकिन कोई बात नहीं मेरे पास माइनर जो की अच्छा एक्सस दे रहे हैं मुझे तो मैंनर का बहुत अच्छा एक काम मुझे देखें नहीं मिलता है बाइनर को थोड़ा हील दे दोगे तो वह बहुत अच्छा काम करते हैं मतलब उनके लिए वाल पार सबको तो अंदर गुश के चाला दाते हैं इदम चाउनल के पास में यह अटक देखो साइड के तरफ आजर करके मेरा माइनर एंड बोलर एड मारा तो किंग नहीं है कोई अच्छा काम केसे कर रहा है लागाई वह बहुत अच्छा बाइब नंगर करके जारहें एककर साइड पर मैरे ने दोनार पीका भी यहां साइक के तरफ बारवयन युज़ किया जिसके तरफ मेरा सारे इसारे डिफेंस बॉलर और और पेका के से बिजिये इसलिए मेरा ये बारवयन भी अच्छा काम कर रहे हैं तो मेरा एक लास्ट हीलिंग ता इसको भी डेपलर कर दिया मैने चूंकि यहां मेरा बोलो डेट्रीड होने वाला था और पेका को भी थोड़ा हील चाहिए था तो यहां से भई बहुत अच्छा काम कर रहा है मेरा माइनर माइनर बहुत ही अच्छा डेमेज दे रहा है बेस में ओके देख सकते हो और कुईन का भी अबिल्यूटियों भी तक है कि तो नहीं है मेरे पस यार अभी 32 का कुईन का लेवल है भाई मेरे पस इसलिए के था भाई आप टाउन उसके इस सब से आपको हीरोस को अपग्रेट करना चाहिए ओके तो देख सकते हो यहां तो भाई हीरोसोर तो आपको बेस में बहुत सारे डेमेश आ जाता है तो यहां देखो भाई एक बार तो यह बेस यार कम्प्लिट हो गया यह बेस ठीश्टर तो फ्रेंज आए होप लिए अटक दोनों बहुत अच्छा लगाओ आपका भी इवेंट कम्प्लिट नहीं हुआ है तो जरूर यहां आप ट्रेटेजी लेकर इवेंट कम्प्लिट कर सकते हो क्योंकि मेरा इए देख साथ को में इवेंट लेकर एक बहुत अच्छा यह कंई दोरानम उइथार सीशी में आटक किया था लेकिन देख साथ हैं एक बोलुतता मेरा सीशी में В transfों इसलिए मेरा नोंच हो गया था तो यह सही आप अटकर के आपका इवेंट कॉप्लिक कर देना तो मैं अभी टाउनल 7 से टाइटिट पुछिंग कर रहा हूं तो प्लीज उसमें भी आप प्लीज आजाना रोज लाइब स्ट्रीम करता हूं मैंने बाई और मैंने चैनल में अपने आप अपनी चैनल को सब्सक्रीब कर देना तो प्रेंट यह वीडियो को यही कितम किरते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक बाई बाई जैही